Hello everyone, welcome back to physics phantom. आज मैं आपको एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ PH पे वैल्यूज़ बताऊंगी जो आपके DRDO, CHSL ऐसे एग्ज़ाम्स में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी। और मैंने काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट PH वैल्यूज़ यहाँ पे लिखी हैं जो कि कई बार आपके प्रीवियस ईयर के पेपर्स में रिपीटेड हैं। जैसे कि PH आपसे पूछा जाता है, वैल्यू जो है ना PH आपको पता होनी चाहिए, ह्यूमन बॉडी से भी रिलेटेड और जो हम डे टू डे लाइफ में चीज़ें यूज़ करते हैं उनका भी PH कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। जैसे कि अगर आपसे पूछा जाए जो जल है, पानी है, उसका PH मान कितना होता है, सो आंसर हो गया इसका सेवन। PH आपको याद रखना है, ऐसे हमारे पास एक PH paper होता है, सेवन पे जो है ना वो न्यूट्रल होता है जिसे हम उदासीन कहते हैं। इससे ऊपर PH में जो वैल्यूज़ होती हैं वो होती है हमारी एसिड, जिसे हम अम्ल कहते हैं। और जो अम्ल होते हैं वो टेस्ट में खट्टे होते हैं, मतलब कि you can say कि अम्ल जो होते हैं, एसिड्स होते हैं, वो सॉर इन टेस्ट होते हैं। इसके नीचे जो होते हैं वो होते हैं बेस, और बेस जो होते हैं इन्हें हम क्षार कहते हैं। टेस्ट में ये कैसे होते हैं, बिटर होते हैं, कड़वे होते हैं। और टच में ये सोपी होते हैं, सोपी मतलब जैसे साबुन का टच होता है थोड़ा सा स्लिपरी, तो ऐसा टच होता है बेस का। ये इनके कुछ की पॉइंट्स थे। अब इन्हीं से रिलेटेड हमारे पास PH होता है जो एग्जाम में पूछा जाता है। सो, सबसे पहला क्वेश्चन आता है जल। जल मतलब कि पानी, पानी का जो PH होता है वो कितना है, सो आंसर हो गया सेवन। नेक्स्ट है जो दूध का PH होता है, दूध का PH, दूध मतलब कि जो मिल्क है उसका PH मान कितना होता है, सिक्स पॉइंट फोर होता है। ये इसके अंदर बैक्टीरिया अगर पूछा जाए तो वो होता है लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया। एसिड होता है लैक्टिक एसिड, लैक्टिक अम्ल जो कि दही में कन्वर्ट होने के बाद में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिरके का PH कितना होता है। सिरका जो है वो टेस्ट में खट्टा होता है और इसका जो PH है वो होता है थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो मानव रक्त होता है, ह्यूमन ब्लड जो होता है, इसका PH क्या होता है। सो, सबसे पहली चीज़ तो जो ब्लड होता है वो कैसा होता है, कड़वा होता है, टेस्ट में थोड़ा सा बिटर होता है। अब इसका जो PH है, अब टेस्ट में बिटर है तो it means कि ये किस में आता है, बेस में, मीन्स कि क्षार के अंदर। सो, इसका <coughs> सो सॉरी सो इसका जो PH है वो क्या होगा, सेवन पॉइंट फोर। नेक्स्ट है नींबू का रस। नींबू के रस का जो PH होता है वो कितना होता है, टू पॉइंट फोर होता है, मतलब ये टेस्ट में कैसा होता है, खट्टा होता है। सो इसका PH कितना है, टू पॉइंट फोर। और बाकी अगर यहाँ पे जैसे लिखा हुआ नहीं है, आप आइडिया भी लगा सकते हैं, टू पॉइंट फोर है it means कि वो क्या है, एसिडिक है। अगर सेवन पॉइंट फोर है तो it means वो बेस है, क्षारीय प्रवृत्ति का है। तो ऐसे आपको पता लग जाएगा कि सेवन से नीचे जो PH होते हैं वो किस में आते हैं, बेस में, क्षारीय प्रवृत्ति में। और सेवन से ऊपर जो PH होता है वो किस में कैलकुलेट करे जाते हैं, एसिड में, अम्लीय में, अम्लीय प्रवृत्ति होती है उनकी, ठीक है। नेक्स्ट आता है N A C L, sodium chloride, common salt भी इसे हम कहते हैं। इसका जो PH मान होता है वो कितना होता है, सेवन होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अम्लीय घोल का जो पीएच होता है वो कितना होता है? अम्लीय घोल मतलब क्या हो गया, जो एसिडिक सॉल्यूशन होता है। अब वो कोई भी हो सकता है, ये भी हो सकता है कि आपने पानी में लेमन डाल दिया हो, पानी में सिरका डाल दिया हो, तो अम्लीय घोल, एसिडिक घोल जो होता है, एसिडिक सॉल्यूशन, वो कुछ भी हो सकता है जिसमें आपने कोई खट्टी चीज़ डालकर उसको प्रिपेयर किया हो। सो जो अम्लीय घोल होता है उसका पीएच मान कितना होता है, सेवन से कम होता है। नेक्स्ट आता है उदासीन घोल। उदासीन का मतलब क्या हो गया, न्यूट्रल। न्यूट्रल जो होता है वो कितने पे होता है, सेवन पे होता है। ऐसे ही अगर आपसे क्षारीय घोल पूछा जाता तो वो सेवन से क्या होता, ज़्यादा। अम्लीय पूछा गया तो सेवन से कम है, और उदासीन पूछा गया तो उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, सेवन हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, शराब का जो पीएच मान है, शराब का अल्कोहल, इसका पीएच मान कितना होता है, तो ये होता है two point eight. Next question is, किसी व्यक्ति के रक्त के पीएच का मान कितना परिवर्तन होने पर उसकी मृत्यु हो जाती है? तो सबसे पहले देखिए, जो मानव रक्त है, ह्यूमन ब्लड, उसका पीएच क्या होता है, 7.4 होता है। अब जैसे कि जो 7.4 है ये हमारा आता है बेस के अंदर, लेकिन अगर इसकी जो वैल्यू है 7.4 है, अगर इसकी वैल्यू 7.2 भी हो जाती है, मतलब कि इस वैल्यू में 0.2 का भी अगर डिफरेंस आता है तो इतने डिफरेंस से ही किसी भी इंसान की डेथ होने की पूरी हद तक पॉसिबिलिटीज बढ़ जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव मूत्र मीन्स की जो यूरिन है उसका पीएच कितना होता है? आंसर है 4.8 से 8.4 होता है, और ये डिपेंड करता है डाइट के ऊपर भी कई बार और भी फैक्टर्स के ऊपर ये वर्क करता है। तो मानव मूत्र का जो पीएच मान है उसकी एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है हमारे पास में, आपको याद रखना है 4.8 से लेके 8.4 होती है, और ये एसिडिक भी हो सकता है और ये बेसिक भी हो सकता है। इट मीन्स ये अम्लीय प्रवृत्ति का भी हो सकता है और क्षारीय प्रवृत्ति का भी हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो समुद्री जल होता है इसके, इसका पीएच मान कितना होता है? तो ये वैल्यू हो गई 8.5। नेक्स्ट जो आंसू है, आंसू जो टीयर्स होते हैं हमारी आंखों से जो पानी आता है उसका जो पीएच मान है वो कितना होगा, 7.4। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मानव लार, जो ह्यूमन की जो लार होती है उसका पीएच मान कितना होता है? तो वो होता है 6.5 से 7.5। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पीएच थे आपके एग्जाम में जो आते हैं, पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में। सिंपल सा आप क्या कर सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा अगर आपको इसको नोट नहीं करना है, और अगर आप इसको नोट कर सकते हैं तो बहुत बहुत अच्छी बात है, ये आपके एग्जाम के लिए काफ़ी रेलेवेंट है और आपके एग्जाम में ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प आपकी करने वाले हैं। नाउ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, और प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगे। Thank you so much.